अस्सलाम अलेकूम और रह्मतुल्लाहिव बरकातू। प्यारे बच्चों, यह जो बूख है हमारे पास, यह एक स्टाइड़ की बूख है। ठीके, और जो हम एक्सिसाइज सॉल्फ करने जा रहे हैं, प्रैक्टिस है, वो कौनसी है। यह एक्सिसाइज बहुत इसी है बटा, एक मर्तबह आप लोग इसको समझ जाओ बिना सारे सवाल आप खुद कर लोगे मेरी गैरिंदी है। ठीके, लेकिन आपको फॉस कुशन क्या करना पड़ेगा, अच्छे तरीके से समझना पड़ेगा। सवाल में देखते हैं, अब को सवाल क्या दिया हुआ है। आप सवाल पढ़ेजिए। सवाल पढ़ने के बाद पहला कुशन जो है। बिना timeчики मीस्की स्टार्ट करने जालू। फॉस्स कुशन आपको छो दिया हुआ है First of all you have to write a question X minus 4 is equal to 3 This is our question उसके बाद देखो हमको X दिया हुआ है ठीक है सवाल के मार X दिया हुआ है X is equal to minus 1 दूसरा क्या दिया हुआ है? 7 Now minus 7 आपको ये 3 terms दिये हुए हैं कि आपको solution करना है तो हम कैसे करेंगे बिटा? पहले आपको question उतारना है Question क्या है हमारा? X minus 4 is equal to 3 अब हम क्या करेंगे? इसके अंगर हमको क्या करना है? Substituting हमको क्या करना है? Substituting करना है कितना लेना है हमको? X is equal to not only 1 minus 1 आपको minus 1 लेना है कैसे करेंगे बिटा? इसको left hand side LHS left hand side left hand side हम लेंगे धियान करें बिटा बराबर का बराबर नीचे जाना चाहिए अगर हम ले रहे हैं left hand side में तो हमारे पास क्या है? X minus 4 तीके? अब हमको X की जगे पर जो value दी गई है वो रखना है यहाँ पर minus 1 हमने लिया यह question में that's why हम यहाँ पर क्या put करेंगे minus 1 अगर हमको 7 बोला है तो हम यह 7 minus 7 बोला है तो minus 7 कुछ और question में दिया है 8 दिया है X की value तो आपको X की जो value दी गई है आपको वो value बूट करता है ठीके? पहला question जो मैंने लिया है उसमें minus 1 दिया है इसकी यह मैंने यहाँ पर minus 1 रखा और जो यह बला minus है इसका minus मैंने same copy किया after that 4 तो एक बाद को याद रखना है मैंनस minus रियांदो इदर minus minus क्या होता है हमेशा plus होता है जो symbol है आपको वो याद रखना है ठीके? minus minus क्या होता है plus होता है तो हमारे पास यह पर क्या है? minus minus है तो minus minus क्या हो जाएगा? plus हो जाएगा तो चार में अगर हम मतलब 4 plus 1 visible to 5 और एक जिसको और ज्याने हैं अगर minus minus plus होता है तो sample हम वो वले number के लगाएंगे जो number हमारे पस बढ़ा होगा तो आप मुझे बताइए 4 बढ़ा है यह 1 बढ़ा है जाईसी बात है आपको number 4 बढ़ा हो है तो उसके साथ कौन से sign लगी वी है minus की लगी वी है इसलिए हमको क्या करना पड़ेगा यहाँ पर minus करना पड़ेगा यहनि left hand side में हमको कितना answer मिला minus 5 और एक चीज़ अब ध्यान दो बटा कि जो हमारे पास यहाँ पर ता question में देखी 3 मिला है हमको और हमको यहाँ से answer कितना मिला है minus 5 इडिस बोट अप सेम क्या दोनों सेम है left hand side बराबर मतलब is equal to right hand side देखिए ध्यान दो यहाँ पर 3 है यहाँ पर 5 है मिस हो रहे क्या दोनों mash up नहीं हो रहे इसलिए हम यह बराबर को क्या कर देंगे कट कर दिये हमने जब इसको कट कर दिया that means x is equal to minus 1 is not the solution not the क्या है हमारा solution इसका नहीं है got it clear वापस से बताओ एक बार पहले आपको कुशन लिखना है बेटा कुशन लिखने के बाद आपको substituting करना है जो numbers दिये हुए है आपको three numbers दिया है बेटा तो आपको तीनों ही करना पड़ेगा अगर 4 दिया है तो चार ही करना है exam में अगर दो number देता है तो इसलिप आपको two digits करना पड़ेगा कैसे करना है मैंने आपको बता दिया left hand side आपको लिखना जरूरी है left hand side में आपको क्या करना है जो बराबर के उच जानब में बराबर के जानब कौन है 3 है तो हमको हमारा answer कैसा बिलना चाहिए 3 अगर 3 रहेगा तो वो left hand side और right hand side क्या है equal होगी यह solution होगा अगर same नहीं आए है तो यह solution नहीं होगा तो अब हमने क्या किया x की value पे हमने जो हमको value दिया गया था हमने वो value put किया with sign sign के साथ में करें हम लोगों ने तीके फिर minus का minus उतारा हम लोगों ने 4 का 4 लिया मैंने आपको बता दिया कि minus minus क्या होता है plus होता है but sign कि इसकी आती है यह पड़े number किया दिया बड़ा number हमारे पास यहां 4 तो हमारे पास sign कौन सी होगई minus की होगई अब यहां पर देखने वाली बाक यह यहां पर 3 था और हमको answer मिला है 5 यह left hand side और right hand side दोनों match नहीं करें that's why हमको क्या लिखना पड़ेगा आपको यहां पर यह sample डालना पड़ेगा पड़ेगा therefore तो x minus 1 is not the solution यह solution नहीं है आपको इतना करना है आपने इतना किया है तो आप यह मस्सोचो कि आपको पूरे marks मिल जाएंगे नहीं मिलेंगे अभी आपको second question बचा हुआ है उसे का second time बचा हुआ हुआ card also remain चलो अब हम साथ में करते हैं ताकि हमको समझ रहा है अब हम क्या कर रही है वापस से हमको लिखना है क्या लिखना है substituting substituting x minus is equal to कितना दिया है विटा 7 हम कितना लिखेंगे 7 क्या करेंगे left hand side जैसा मैंने पहले लिखा question हमारे पास क्या है x minus 4 x की value हमको कितना रखना है विटा 7 जैसा लाई minus का minus 4 का 4 अब बताइए मुझे 7 में से अगर आप 4 minus करते हूं तो कितना अंसर बचेगा 3 जैसा लाई तो left hand side में आपको answer क्या मिला 3 अब हमको left hand side और right hand side दोनों check out करना है न तो मुझे यहाँ पर लिखना पड़ेगा left hand side is equal to right hand side तीके अब मुझे देखना है यह solution में है यह नहीं है तो मेरा question क्याता 3 अब मुझे answer भी क्या मिला है 3 yes it is correct तो मैं यहाँ पर cut नहीं करूंदी बटा answer में मुझे क्या करना पड़ेगा therefore x is equal to 7 is the what is that solution यह solution है I hope आपको इतना समझ में आया होगा अब मैं ताड़ यहीं पर ही करती हूं side नहीं तीके अब आपको क्या करना है मैं इसलिए कर रहे ताके आपको एक ही page पर सारी चीज़ने मिल जाए तीके substituting इसको बोलो साथ पर दे रहे हां substituting is equal to अभी हमारे पास कितना नमबर है बेटा minus 7 आप लोग अपनी बुक ले करके बैटो ताके आपको समझ में आया सिर्फ देखने से आपको समझ में नहीं आया है आप लोग साथ साथ में solve करते जाओ let's start left hand side is equal to question उतारेंगे हमने question क्या है x minus 4 अब x की जगे पे हमको क्या पुट करना है minus 7 देखो यहां पर हमारे पास 7 था बिटा that's why हमको यहां पर answer मिल लिया अब हम minus 7 के साथ तरा कर देखते हैं और हमको देखना है क्या हमको answer मिलता है minus 4 का मैंने minus 4 लिया मैंने अभी आप लोगों को एक rule बताया क्या बताया minus minus क्या होता है plus होता है और जो number बढ़ा होता है उसके sign लगती है minus minus plus हुआ that means 11 दोनों में कौन सा digits बढ़ा है 7 बढ़ा है 7 के साथ sign कौन से लगी है minus के लगी है तो इसलिए हमारे पास left hand side का जो answer आया वो कितना होगे है minus 11 और right hand side हमको कितना मिला है right hand side हमारे पास कितना है बटा 3 है न दोनों क्या मैंचक हो रहे हैं नहीं तो आपको लिखना है left hand side and right hand side अब देखो बटा दोनों same है क्या यह दोनों same दिखाई दे रहे हैं आपको नहीं न तो you have to cut और क्या नहीं होगे solution याद रखना that's why therefore करना है आपको x is equal to minus 7 is the not solution because यह हमारे पास solution में नहीं था न यह अभी दे को मैंने first question लिया यह first question जागा जाएगा थोड़ा बड़ा जाएगा बिटा लेकिन second भी आप लोग कर लोगे और third भी कर लोगे fourth भी कर लोगे ठीक है तो चलिए हम start करते है question number two question number two अगर हमको start करना है बिटा तो पहले हमको क्या करना है थोड़ा सा अलग है धियान देना बिटा क्योंकि देखे इसमें अलग था यह थोड़ा अलग है बस ऐसी बाते हैं आप बड़े हो चुके हो तो आपको हर question same नहीं देगा यह question के अंदर है देख लो पहले आपको minus दिया same ऐसी question दिया मगर उसमें क्या कर दिया अब यहां पर भी आप तो ऐसा confused हो जाओगे यहां पर तो कुछ भी नहीं किया उसने direct sample दे दिया फिर यह वाला जो question है थोड़ा थोड़ा से same है तो आप लोग कर सकते हो यहां पर x से जगे पर उसमें वाल दिया हमको कुछ भी देना हुचा है x दे चह y दे हमको तो method पता चल चुका है लेकिन इस second वाला method आप देख लो तक कि आप लोंको समझ में आ जाए सारी बाते ठीक है चलिए हम second वाला method है उसको क्या करते है solve करने की कोशिश करते है साथ साथ में करते चलना विटा 9m is equal to 81 this is our question और हमको m की value क्या put करने बोला है एक बार 3 बोला है एक बार 9 बोला है और एक बार minus 3 बोला है got it till here let me start we will write the question 9m is equal to 81 क्या लिखना है हमने इस से पहले जो मेंने word बोला था आपको substituting इस पहले व्याद कर लेना बेटा इसकी substituting पहले कौन सा लेना है हमको